Babu Bhaiya की तो भाई लगने वाली है, Weekend Ka Vaar का इंतज़ार है सब लोगों को। अब मैं एक बात आप लोगों को बताती हूँ, क्या ये जो Bro Sena है, हालांकि मैं फैंस को कुछ नहीं बोलूँगी, क्यों? क्योंकि फैंस बहुत प्यारे होते हैं। अभी जो Bro Sena भी है वो प्यारी है, वो अपने तरीके से उसको सपोर्ट करती है, ठीक है। पर इस बंदे ने क्या किया, इस बंदे ने इतना नीचा दिखा दिया, Bro Sena को इतना नीचा दिखा दिया कि Bro Sena अब खुद कुछ बोल नहीं पाएगी। अभी मेरे जैसे बहुत सारे लोग रहते हैं भाई, मैं तो मतलब कि आज बोल नहीं रही हूँ Bro Sena को कुछ भी, पर बहुत नीचा दिखाने वाले और लोग हैं कि देख लिया भाई Bro Sena, तुम्हारा लीडर ही ये हो गया वो हो गया, अभी क्या तुम लोग बोलोगे। तो यहाँ पर अनुराग ने, Babu Bhaiya ने पॉइंट अच्छा उठाया, स्टैंड अच्छा लिया कि मेरी Bro Sena को बार बार ड्रैग ना किया जाए। बहुत सही बात है, बहुत सही बात की बंदे ने। पर वहाँ पर दो बातें गलत कर दी। मैं Bro Sena को रिप्रेजेंट नहीं करने आया, मैं Bro Sena की वजह से नहीं, मैं बना नहीं हूँ। ये जो Bro Sena को मेंशन यहाँ पर वो किया है, जबकि उसने खुद Bro Sena का नाम बार बार इस घर में लिया था, वो Bro Sena को जिस तरीके से नीचा दिखाया है, Bro Sena को खुद पसंद नहीं आया होगा। अब जो है बिग बॉस ने ये भी बात बोल दी कि भाई तुम ही बात कर लेना Salman Khan से, मतलब कि बहुत ही बड़ी वाली अब बजने वाली है अनुराग की, Babu Bhaiya की। अब इनको समझ में आ रहा है कि मुझे अनुराग के, मुझे अनुराग का फीडबैक दिया जाए। भाई तुम बने किसकी वजह से हो? Bro Sena की वजह से तुम यहाँ पर आए हो। दूसरे लोग क्या रास्ते पे चलते हुए लोगों को उठा के लेके आ जाते हैं, हाँ भाई तुम्हारी चल चाल बहुत मस्त है और तुम अच्छा करेक्टर लग रहे हो, चलो वहाँ पर चलो, हम तुम्हें फॉलोअर्स देंगे, तुम फेमस हो जाओगे। जो लोग फेमस है उनको लाया जाता है। अब बोल रहे कि टीआरपी मत लो, भाई क्यों ना ले, तुम्हें उसके लिए ही बुलाया गया है। हम कोई दस बीस फॉलोवर वाले को क्या बुलाया जाता है? नहीं, मिलियंस मिलियंस वाले फॉलोअर्स को बुलाया जाता है। यार ये क्या बात कर रहा है बंदा, ये तो सही बात नहीं है और मुझे बहुत बुरा लगा Bro Sena के लिए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।